वेल्कम टू इंटिलेक्टिस केमेस्ट्री मैं पॉनित दुबे आप सभी का स्वागत करता हूं तो आज हम लोग नया चप्टर सुरू करने जा रहा है जो कि रियक्शन मेकैनिजम है उसके बारे में पढ़ेंगा रियक्शन मेकैनिजम कैसे की जाती है कैसे इंट्रेमेडियर बनता है कैसे कौन सा गुरूप किस पर अटाक करता है क्या क्या फैक्टर होते हैं वह सारी चीज़ें हम लोग रियक्शन मेकैनिजम के आंतर कर दिखते है स्टेब बाइस चलती है उसके बारे में जो हम पढ़ेंगे उसको बोलते हैं रियक्शन मेकैनिजम सो नया चीटर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें ताकि यह उनके तक भी पहुँच सके हैं चलिए शुरू करते हैं निकलेफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन तो रियक्शन मेकैनिजम का एक पार्ट है तो आ सब्सक्राइब करें तरह का इसका प्रटेंशन डियाग्राम एविडेंश फॉर्डर रियक्शन ओके और नेक्स्ट इस निचर आप सब्स्ट्रेट निच नेवरिंग ग्रूप पार्टिसिपेशन और डिफरेंस बिट्विन थे एसन वन एन एसन तो रियक्शन तो आज की निचोवलें बॉंड बॉंड इस दोन अधर येक्शन ओप इस दोटेंशन और यहां पर सब्स्ट्रेट और यहां पर दोनों को हम कम नली बोलता है ठीक है तो एक्टिपिटिविटी के डिफरेंस होने की वज़े से जो की कर्बन से अधिक है तो यहां पर देल्टा निगेटिव चार्ज और कार्बन के उपर देल्टा पोजिटिव चार्ज आता है याट मेंज पोरेटी हाज बिन जनरेटेड ओके सेम लाइक मेथाल को राइट इन पोटासियम हीड्रोक्साइड अगें पोलराजेशन इस जनरेटेड बिकाज और को समझने के लिए क्या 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 कॉनसेट को समझने के लिए क्या क्या concept होते हैं electronic transfer of electron, nature of reagents and types of reactions तो इसके पहले हम general organic chemistry में electron transfer of electron, electronic transfer of electron and nature of reagents देख लिए हैं अब हमको देखना है types of reactions, कितने type के reactions होते हैं चलिए देखते हैं types of reactions So first is substitution reaction जो की आज की video lecture का major portion यह होगा उसके बाद होता है हमारा elimination reaction, addition reaction, condensation reaction, rearrangement reaction and then isomerization reaction तो यह 6 तरह की reactions जो आती हैं यह पूरे organic chemistry में यही 6 तरह की reactions उलट फिर करके पड़ते हैं हम हर तरह से ठीक है तो आज के इस video lecture में हम देखने वाले हैं substitution reaction ठीक है उसमें भी हम substitution reaction, aliphatic का देखेंगे जो की nucleophilic substitution reaction में based होता है तो इसका example होगा यहाँ पर SN1 और SN2 तो nucleophilic substitution reaction क्या होता है nucleophilic substitution reaction is the characteristic of the saturated hydrocarbon that means aliphatic aliphatic sp3 carbon to which living group is attached मतलब क्या हुआ कि aliphatic carbon या saturated hydrocarbon जो होता है वो mainly show करता है nucleophilic substitution reaction और यह किस carbon पर show करेगा जहां पर living group attached होता है मतलब कि जो living group लगा हुआ है उसको हटा के जब nucleophile खुद बैठता है इस तरह कि जो replacement होती है इसी को बोलते है substitution reaction चुकि यहाँ पर attacking species nucleophile है तो इसलिए reaction का नाम हम लोग दे देते है nucleophilic substitution reaction मतलब कि ऐसा reaction जिसमें nucleophile living group को substitute कर रहा है उसको replace कर रहा है ठीक है चलिए और डिपेंडिंग अपॉन दे नेचर आफ दे सबस्ट्रेट नेचर आफ दे रिएजेंट आफ दे एक्स्पेरिमेंटल कंडिशन इंप्लाइ दे निकलियो फिलिक्स सब्टूशन रिएक्शन प्रोसिडिट बाइ डिफेरेंट पात मतलब कि नेचर आफ सबस्ट्रेट नेचर आफ रिएजेंट एंड एक्स्पेरिमेंटल कंडिशन को बेस वान के हम निकलियो फिलिक्स सब्टूशन रिएक्शन को कई पात में हम कर सकते हैं जैसे कि SN1, SN2, SNI, SN1-SN2- तो यह हमारे जो सब्टूशन रिएक्शन की जो पात ह हैं तो इन में सबसे ज़्यादा फेमस जो होता है वह SN1 और SN2 ही हमारे सबसे ज़्यादे फेमस हैं ठीक है चलिए अब देखते हैं यहां पर हम SN1 नुकलियो फिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन डैट मिंस फर्स्ट और रियक्शन यह क्या होते हैं लेट उस टेक एन एक् करेंगे तो टर्श्री ब्यूटाइल ब्रॉमाइड का जब अलकलाइन हैड्रीस तरते हैं मतलब कि इन प्रेजन साफ एल्कॉहल इट विल प्रोडूस टर्श्री ब्यूटाइल अलकॉहल और ब्रॉमाइड एज बेस नहां पे निकल जाता है तिक है एज लिविंग स्टेप इस लो हैट्रोलिसिस आफ दस अब्रॉस्ट्रेट गीव और इंट्रमीडिट कर्बोकटन डिस देप इस देटर्माइनिंग स्टेप किसी भी रियक्शन में जो सबसे स्लोवेस्ट स्टेप होता है वही उस रियक्शन का रे डिटर्माइन करता है ठीक है तो आज तो यह हमारा इस रियक्शन का रे डिटरमाइनिंग स्टेप होगा ठीक है तो यहाँ पर बूला गया स्लो है ट्रोलिसिस क्या होता है हमने जी वसी में पढ़ रखा है है एलेक्ट्रो लिसिस उता है जब किसी बॉन्ड को अनिकॉल डिविजन इलेक्ट्रॉन का डिवि स्थेबेर्बीडिय कर्बोकटायन का पहले STEP में हम को इंटर्मीडिय के इसकी स्थेबलीटी हम चेक करेंगे यह अभी हम लोग पढ़ चुके हैं श्की स्थेबिलीटी क्या होगा कुंकि मैंने एक्जांपल लिया है तो यह अलड़ी स्टेबल होगा hyperconjugation से क्योंकि यह tertiary है अब second step क्या होता इसका this step is the fast combination of the intermediate carbocation with the nucleophile second step fast होता है इसमें क्या होता है combination होता है मतलब कि nucleophile और carbocation के combination होता है और हमको क्या मिल जाता है उसका product reaction का जो main product होता है वो हमको मिल जाता है तो hydroxide आन यहां पर as a nucleophile work करता है reaction fast होती है तो हमको substitution product के form a tertiary butyl alcohol मिल जाता तो this is overall SN1 reaction तीक है अब इसके कुछ factors के बारे में जानेंगे इसके evidences के बारे में जानेंगे सो SN1 is the indirect displacement reaction कोई भी direct displacement नहीं होते है indirect क्योंकि पहला step में क्या होता है कि कर्बोकाटान बनता है और leaving group depart होता है second step में जाके वहां पर nucleophile add होता है since carbocation form in this reaction rearrangement in carbocation may be takes place हमने कर्बोकाटान के stability जब देखी थी GOC में reaction intermediate में तो हमने वहां पर एक method बताया था जो की rearrangement होता है कि कर्बोकाटान को stabilize करने के लिए for example अगर किसी reaction में primary या secondary कर्बोकाटान बनता है और वहां पर chance high की rearrangement करके हम tertiary या secondary बना सकते हैं जो कि primary या secondary से ज्यादा stable होगा तो उस reaction intermediate में जो कि हमारा बना हुआ है primary या secondary है तो वह आपस में rearrange होंगे और वहां पर tertiary कर्बोकाटान बनेगा थीक है तो वहां पर rearrange product भी हमको उस reaction में मिलने लगते हैं चलिए differential rate law of SN1 is equal to rate is equal to k into concentration of substrate substrate यहां पर क्या है जो भी हम वहां पर group लिया हुए मत्से हमने यहां पर methyl chloride लिया या फिर tertiary butyl bromide लिया तो वह हमारा क्या होता है एक substrate के उपर dependent होता है तो यहां पर rate constant into concentration of the substrate पे dependent करता है so order of reaction is first order order जो होता है वो क्या होता है यह chemical kinetics की बासा में अगर एक substrate direction कर रहा है तो उसको बोलते हैं first order दो substrate कर रहे हैं तो महां पर second order तीन substrate कर रहे हैं तो महां पर third order होगा reaction यह order of reaction विल भी three ठीक है तो यह kinetics का question होगा अब देखना हमको उसका evidence evidence की SN1 reaction हो रहा है और वो हमारा evidence बताया की SN1 reaction हो रहा है तो evidence में हम पहला लेते हैं kinetics kinetics को एक evidence मानेंगे the rate of SN1 reaction depends on the concentration of alkyl halide और substrate यह हम लोगों देख लिया है it is independent of the concentration and the nuclear felicity of the attacking nuclear file SN1 reaction जो के होता है केवाल dependent होता है वो substrate के ओपर ना कि जो attacking reagent है for example यहां पर nuclear file होगा उसके concentration पे या फिर उसकी nuclear felicity पे वो dependent नहीं होता है ठीक है thus kinetics is very strong evidence for the SN1 reaction that this reaction is first order reaction ठीक है SN1 में S-Demokrata substitution N is equal to nucleophilic 1 means that is the kinetics of the reaction that means one represents the first order reaction okay and the second is the stereochemistry what about stereochemistry of SN1 reaction so SN1 reaction proceed with partial racemization and some inversion reaction यहां पर कुछ racemization होगा कुछ inversion होगा कुछ क्यों होगा क्यों क्योंकि complete racemization नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता क्यों यह rearrangement होता है तो वहां पर complete racemization होने के chances नहीं है ठीक है in SN1 reaction an intermediate carbocation is formed which is planar and vacant P orbital present perpendicular to the plane one above another one is below of it ठीक है vacant P orbital जो carbocation present है वो उस plane के perpendicular होता है एक orbital उस plane के उपर और दूसरा उसके नीचे present होता है so nuclear file can attack on the carbocation from either side resulting in the complete racemization ठीक है अगर दोनों sides attack करेगा तो वहां पर complete racemization होने के chances हैं but but 100% racemization does not occur तो वहां पर क्या बनता है 80-95% racemization होता है 5-20% inversion होता है optical purity की बात करते हैं या इन्योंसियोमेरिक एक्सेस की बात करते हैं तो वह 5-20% होता है ठीक है तो यहां पर studio chemistry भी दिखाती है कि यहां पर SN1 reaction हो रहा है वहां पर कर्बोगटान बन रहा वहां पर rearrangement हो रहा है तो यह भी एक evidence है जो की प्रूफ करता है कि यह SN1 reaction है next देखते हैं इसका potential energy diagram यह क्या शो करता है potential energy diagram में यहां पर हमको दो peak मिलते हैं क्योंकि reaction दो step में होती है तो वहां पर हमको दो peak मिलेगी ठीक है यह पहला transition state है यह second transition state यह बेच में हमारा बनता यह पर किर्बोगेटा के बात करेंगे तो intermediate बनता है तो progression और product के बात करेंब्तोगेशन और energy दियो यह जड़ा और प्रोड़क से बीज़ड़ नर्जी भी बहुत है तो वहां हम डिल्टा है इस यहां पर शो कर रहा है एक्जोथरमिक क्योंकि एनर्जी की बात करते हैं तो रियक्टन की एनर्जी प्रोडक्ट से ज्यादा है तो इसलिए वहां पर एक्जोथरमिक रियक्शन होगा and the activation energy of the SN1 reaction depends upon the stability of the Carbocatron Carbocatron कितना ज़्यादा stable होता है activation energy उतनी ही कम होगी ठीक है तो यह हमारा दिखाता है potential energy एक प्रूफ देता है कि यहाँ पे Carbocatron बन रहा है और वहाँ पे stabilization भी हो रहा है उसकी energy activation energy कितना कम है ज़्यादा है वो उसकी stability के according vary करता है ठीक है तो next point is formation of rearranged product rearrangement कियो होता है due to Carbocatron Carbocatron बनता है is there any chance of rearrangement to produce more stable Carbocatron then there will be the rearrangement in that Carbocatron okay so rearrangement is one of the characteristic feature of the Carbocatron we know all that so in general there is greater number of byproduct in case of SN1 reaction SN1 reaction में generally byproduct ज़्यादा मिलता है क्यों क्योंकि वहाँ पे rearrangement होगा जितने rearrangement के बाद जितने भी Carbocatron प्रेडूस होंगे primary, secondary, tertiary वहाँ पे उतने ही byproduct बनेंगे for example हमने यहाँ पे एक example लिया हुआ है chloride को लगा है हमने second number third number पे और अगर हम double bond की बात करते तो alpha carbon पे मैंने double bond भी लगाया हुआ है और ethanol के presence में यह addiction चला रहे है तो एक Carbocatron यहाँ प्रोडूस होता है उसके एक alpha position पे हमारे क्या है double bond so alternate position पे double bond होने की वज़ा से यह double bond यहाँ shift होगा और यह plus charge हमारा यहाँ shift होता है तो दो resonating structure बनते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे एक normal product यह है जो की original Carbocatron बनता है but after rearrangement हमको एक product यह मिलता है जिसको बोलते हैं rearranged product ठीक है rearrangement बनता है अब इसमें stability की बात करते हैं तो कौन सा Carbocatron ज़्यादा stable है वहाँ की बात करनेगी यहाँ करते हैं तो यहाँ पे secondary Carbocatron बना हुआ है और यहाँ पे primary Carbocatron तो जाइड सी बात है कि जो हमारा original Carbocatron थो ज़्यादा stable था तो यह major amount में product बनेगा और यह minor amount में थीक है तो यह भी प्रूब करता है कि वहाँ पे Carbocatron बन रहा है उस reaction में और वहाँ पे rearrangement भी हो रहा है rearrange product भी हमको मिल रहा है as a by-product so this is the evidence for the SN1 reaction okay so next is SN2 reaction mechanism यह क्या होता है let us take an example of alkaline hydrolysis of methyl bromide to give the methanol methyl bromide से methanol लेना है methyl bromide का alkaline hydrolysis करते हैं तो यह direct displacement होता है SN1 क्या था हमारा indirect displacement और SN2 कैसा है direct ठीक है कैसे होता है अब इसका हम mechanism देखेंगे so in the mechanism of SN2, SN2 mechanism is a one step concerted process and involves no intermediate यहाँ पे कोई भी intermediate नहीं बनता है यहाँ पे किवल एक transition state बनता है single step में होता है जिसको बोलते है concerted mechanism concerted का मेकेनिजम होता है कि सारे process एक ही step में complete होंगे ठीक in this reaction the nucleophile attacks to the substrate from the back just back side या opposite side at 180 degree to the living group मतलब क्या हुआ nucleophile living group की just opposite direction से attack करेगा ठीक है so the carbon hydrogen bond is formed as the carbon bromine bond is broken in the transition state तो example में हमने यहाँ पे hydroxyl ion को attack कराया है bromine के opposite side से जैसे ही यह opposite side से attack करता है तो carbon और oxygen का bond बनना सुरू होता है और carbon और bromine का bond तूटना सुरू होता है इसलिए इस transition state में हमने दो dotted bond बनाया है कौन कौन सा carbon और hydroxyl group का carbon और bromine group का तो यह हमारा transition state है और जब यह reaction complete होती है तो यहाँ से bromine बाहर निकल जाएगा और carbon और oxygen का bond complete हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होता है कि back side से attack होने की वजह से complete inversion होता है inversion मतलब कि suppose कि पहले हमने D कोई molecule लिया है जिसका specific rotation जो हमार D था अब बात में उसका क्या हो जाएगा अल हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होता जो compound पहले right side में या उसको बहुत सकते हैं dextro side में plane polarized light को right side में rotate कर रहा था अब उसको left side में rotate करेगा मतलब वहाँ पर compound का inversion हो गया after reaction so reaction is passing through the transition state in this reaction nucleophile attack on the substrate from the back side due to the loan pair repulsion between the chloride ion और hydroxyl ion यहाँ ब्रोमाइड आयन और hydroxyl ion के बीच में जो electron repulsion हो रहा है तो उसके बीच में repulsion की वजह से यह उस side से attack न करके उसके back side से attack करेगा the rate of SN2 reaction depends upon the concentration of the alkyl halide and the concentration of nucleophile ठीक यहाँ पर जो SN2 हमने लिखा हुआ है यह SN2 में SN2 क्या रिप्रेजेंट करता है SN means substitution reaction, N means nucleophilic, 2 means second order order of the reaction is equal to 2 so the rate of SN2 reaction depends upon the concentration of alkyl halide as well as on the concentration of nucleophile that's why the rate of reaction is, sorry, order of the reaction is 2 so differential rate law we can write as rate is equal to K into substrate concentration into the nucleophile concentration ठीक है, K हमारा यहाँ पर rate constant है अब देखते हैं, since in SN2 reaction backside attack occur by the nucleophile therefore reaction is under hysterically control मतलब क्या हुआ, जबकि reaction में nucleophile हमारा backside से attack कर रहा है इसलिए reaction पूरी तरह से hysterically control हो जाता है मतलब क्या हुआ वहाँ पे, कि कोई वेगर hysterically hindrance लग रहा है वो भी reaction को प्रभावित करेगा, उसको भी effective करेगा इन SN2 reaction, in transition state, central carbon and three hydrogen in one plane and the living group and the nucleophile are perpendicular to each other perpendicular to plane, one above, another one is below of heat जो हम transition state बना रहा है, वहाँ पे carbon की पांच balance शो कर रहा है ठीक है, तो ये तीन तो हमारे एक plane में है ठीक, अब यहाँ पे अगर living group रखा हुआ है, यहाँ पे हम nucleophile रखे है तो एक हमारा above the plane होगा और एक हमारा below the plane होगा ऐसा हमने यहाँ पे mark किया हुआ है ठीक, SN2 mechanism में अब उसका evidence देखते है, SN2 mechanism का क्या evidence है तो अगर kinetics की बात करते हैं, तो SN2 reaction is a second order reaction जो कि हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया rate is equal to k into concentration of substrate and concentration of nucleophile के बराबर होता है एक main point है, if a large excess of nucleophile is present for example, in solvolysis, the mechanism may still be bimolecular although the experimental determined the kinetics will be first order जैसे कि मातलब nucleophile हम solvolysis में water as a reaction करा रहे है तो hydrolysis होगा है, तो water वहाँ पे excess में present होगा तो वहाँ पे उसके concentration को हम negligible mon लेते हैं योगि वो excess में है, तो वहाँ पे rate depend करता है हमारा केवल उसके substrate के concentration में, for example, alkyl halide तो यहाँ पे क्या हुआ, reaction तो bimolecular है तो उसका जो reaction तो molecularity कितनी हो गई, 2 molecularity कितनी हो गई, 2, लेकिन order कितना हुआ, 1 क्योंकि total rate जो हमारा depend कर रहा है, concentration अब substrate बन कर रहा है ना कि nucleophile के भी, तो एक substrate होता है, यहाँ पे concentration का तो यहाँ पे order हो जाएगा 1 तो इस तरह के reaction को हम क्या बोलते हैं, pseudo first order reaction this is a very important point, कि pseudo first order reaction in organic chemistry क्या होता है हम लोग chemical kinetics में पढ़ते हैं, वहाँ तो बहुत स्री एक्जामपल है लेकिन organic chemistry में अगर दिया जा तो SN2 mechanism हमारा second order भी होता है और pseudo first order भी होता है, एक special example के तौर पे जब हम soluble lysis कराते हैं ठीक, चलिए, second is the studio chemistry of the SN2 mechanism यहां की studio chemistry क्या कहती है, the SN2 reaction proceed with the inversion of the configuration पहले हमने बता दिया, D का L हो जाएगा, R का S हो जाएगा at the carbon at which the substitution has taken place, SN2 reaction is a studio specific reaction SN2 कैसा होता है, studio specific reaction होता है, और यहां पे inversion of configuration होता है R है तो S, D है तो L for example, एक example हमारे पास यहां पे है, और यहां पे ethanol में हमने ethoxide लिया हुआ है as a nucleophile, जैसा ही यह attack करता है, तो पूरा का पूरा configuration 100% R से 100% S हो जाता है, so this is showing there is a inversion of configuration okay, so next point is, thus in the SN2 reaction, an enantiomerically pure reactant leads to an enantiomerically pure product with inversion of configuration okay, so this inversion of configuration is called the Walden inversion 1893, as given by Walden in 1893, or known as the Walden inversion so this is very strong evidence for the SN2 mechanism, SN2 mechanism के लिए बहुत ही strong evidence है कि वहां पे उसकी studio chemistry invert हो जाती है, compound अगर हम शुरुवात में reactant लेते हैं R और product में हमको मिलता S, that means it is showing there is a SN2 reaction, okay, and the next evidence is the formation of single substitution product, क्यों, क्योंकि यहां पर कोई intermediate बनता ही नहीं है, तो वहां पर rearrangement क्या होगा, rearrangement नहीं होगा, तो वहां पर जो product मिलेगा हमको केवल single substitution product मिलेगा, this evidence that these are one step reaction, that is, they do not proceed through the reactive intermediate, यहां के reaction के बीच में, reactive intermediate नहीं बनता है, SN2 reaction usually yields single substitution product, this is also the strong evidence for the SN2 reaction mechanism, ठीक है, next is the potential energy diagram, what is say, in potential energy, this is showing one peak, that means it is a single step reaction, okay, so single step, this is the point where the transition state, this is showing the activation energy for the forward direction and this much energy is the for product, this much energy is the for the reactant, यहां पर reaction feasible होगा, delta H is equal to delta HP minus HR is equal to minus, ठीक है, तो यहां पर यह reaction भी कैसा होगा हमारा, exothermic, so activation energy of SN2 reaction depends upon the stability of the transition state, अब transition state की stability किस पर depend करती है, उसके लिए भी कुछ points हमने लिखा हुआ है, देखते हैं, the presence of electron withdrawing group on the central carbon increases the stability of transition state, अगर transition state में, जिस carbon पर हम substitution करा रहे हैं, वहां पर कोई electro negative group जुड़ा हुआ है, या फिए electron withdrawing group जुड़ा हुआ है, तो उस transition state की stability को वह increase कर देगा, ठीक है, rearrangement does not occur in the SN2 reaction, SN2 reaction में rearrangement नहीं होता है, ठीक है, both in SN1 and SN2 living group depart or leave in the slow and rate determining step, therefore nature of living group does not define the path of reaction, but define the rate, मतलब क्या हुआ, SN1 और SN2 में living group depart होता है चोड़ता है slow और rate determining step में, इसलिए बोलते हैं, nature of living group उस reaction का path define नहीं करेगा, लेकिन उसका rate जरूर define करता है, कि वह SN1 होगा या SN2 होगा, रेट में order उसका define करेगा, कि वह second order reaction होगा, या first order reaction होगा, तो यह किस से decide किया जाता है, nature of living group उससे define कर जाता है, nature of living group से, अब बात करते हैं, living group की weaker the base is the best living group, more reactivity of the substrate for the both SN1 and SN2 reaction, ठीक है, for example, alkyl iodide, alkyl bromide, alkyl chloride, alkyl fluoride, यह हमारे पास reagents है, इसके जो हम living group बनाते हैं, तहाँ पे minus I minus iodide है, bromide है, chloride है, fluoride है, तो यहाँ पे order of reactivity जा कर रहे हैं, order of living group in the both SN1 and SN2 best order होता है, सबसे best होता है हमारा iodide, क्योंकि यह जो base बनाता है, यह weak base बनाता है, और यह हमारा strong base बनाता है, ठीक है, तो इस तरह से हम बात करते हैं, तो यहाँ पे यह हमारा order बनेगा living group का, best living group हमारा iodide होता है, और यहाँ जो weaker living group होता है, वो fluoride होता है, ठीक, अब बात करेंगे, nature of substrate is the major deciding factor to define the path of the nucleophilic substitution reaction, nature of substrate पे कैसे define करता है, पहला point, if substrate is CS3X, alkyl halide मतलब की primary है, या बोल रहते हैं कि simple alkyl halide है, the reaction is proceed through SN1, because in methyl halide, steric hindrance is minimum, हमने पहले बोला था कि SN2 reaction is sterically controlled, मतलब अगर वहाँ पे steric hindrance होगा, तो SN2 mechanism ही follow करेगा, क्योंकि वहाँ पे steric hindrance नहीं होना चाहिए, ठीक है, and the backside attack of the nucleophile is easy, जैसे ही वहाँ पे hindrance आता है, तो backside attack आ जाएगा, और methyl chloride में हमारा क्या होगा, simple अगर methyl halide में लेते हैं, तो वहाँ पे hindrance minimum होता है, और backside attack हमारा easy हो जाता है, ठीक है, second point, but in case of tertiary alkyl halide, the reactant is best, the reactant is best for the SN1, because tertiary alkyl halide gives the stable carbocatine, tertiary alkyl halide की बात करते हैं, तो ये केवल और केवल SN1 को follow कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे जब carbocatine बनेगा ना, तो वह carbocatine ज़्यादा stable होगा, और उसमें stability आएगी, तो वो सीधे सीधे SN1 को ही follow करेगा, ठीक, चलिए, next point है, but in case of tertiary alkyl halide, देख लिया, and if other alkyl halide, for example, primary and secondary, undergo nucleophilic substitution, either goes by SN1 or SN2, depends on the nature of reagent and experimental condition, मतलब अगर primary और secondary है, तो वहाँ पे हम देखने लिए बात है, कि वो SN1 से जाएगा, या SN2 से जाएगा, यह किस पे depend करता है, यह depend करता है, हमारा nature of reagent पे, कि हमने जो attacking reagent लिया हुआ, nucleophile वो strong है, weak है, experimental condition कैसा है, polar protic है, polar aprotic है, इन सारी चीजमें पे depend करेगा, कि हमारा reaction SN1 जाएगा, या SN2 जाएगा, ठीक है, चलिए, अब देखते हैं, nature of substrate, यह कैसे define करता है, if there is unsaturation at the alpha carbon, for example, vinyl chloride, acetyl chloride, chlorobenzene, डज नाट undergo the nucleophilic substitution reaction, यह ऐसे compound जिनके, जो कि alpha carbon पे unsaturation present होता है, वो नहीं जाते हैं, कहां नहीं जाते हैं, nucleophilic substitution reaction में क्यों नहीं जाते हैं, it is because, due to the resonance, carbon living group bond is stronger, वहाँ पे living group जल्दी depart ही नहीं होता है, क्योंकि carbon और living group के बीच का जो bond हो जाता है, वो strong हो जाता है, क्यों? due to resonance, if unsaturation on the beta carbon, then nucleophilic substitution reaction proceed, either by the SN1 or the SN2 path, depending on the nature of reagent, experimental conditions, कैसे substrate है, वो सारे चीज़ें वो सुटीबेंड करता है, वो बताया ही आपको, यह SN1 जाएगा, यह SN2 जाएगा, ठीक है? अब देखते हैं, एक condition हमने ले लिया यहाँ पे, if there is hetero atom at the alpha carbon, alpha carbon पे हमने hetero atom लगा दिया, excellent for the SN1 reaction है, क्यों कि जब क्लोरीन बाहर निकलेगा, कार्बोकाटान बनेगा, यह कार्बोकाटान इस्टेबलाइज कर दी जाएगा, इस lone pair of oxygen से, और यहाँ पे हमको, दो रिजोनेटिंग स्ट्रेक्श्टर बनेंगे, अब दोनों तरक हमें product मिलेंगे, ठीक, excellent for SN1 reaction, क्योंकि यहाँ पे कार्बोकाटान, resonance या, mesomeric effect बोले, उसकी वज़ासे यह stabilize हो रहा है, दूसरा example, RO लिया हमने, ROCHCl, यहाँ पे जब क्लोरीन निकलेगा, तो यहाँ प्लास चार्ज बनेगा तब भी, but good for SN2 mechanism, क्यों, SN2 mechanism के लिए यह good क्यों है, क्योंकि एक तो withdrawing group लगा हुआ है, transition state stable होगा, और यहाँ पे SN1 का chance नहीं होगा, क्यों, क्योंकि, sorry, यहाँ पे कर्बोरीन ग्रूप लगा हुआ है, तो यहाँ विड्राइंग ग्रूप लगा हुआ है, transition state इसका stable होगा, ठीक, और यहाँ पे delta positive charge आ जाजा है, कर्बोरीन कर्बन पे, और इसी से जुड़ा हुआ है हमारा कर्बोकाटान, तो यहाँ पे same charge के बीच में repulsion होता है, तो कर्बोकाटान unstable हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे chance of SN1 नहीं होगा, कोई भी chance नहीं है SN1 का, तो यह भी किसे लिए जाएगा, excellent substrate for the SN2 reaction, अब अगर हम बात करते हैं, bridge head carbon की, तो bridge head में हमारा कैसर reaction फॉलो होता है, तो there is no chance of NSR, NSR मतला नुकलियोफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन क्यों वह या, क्यों नहीं होगा, because there is no planarity in the transition state, यहाँ पे कोई भी transition state बना लो, चाहिए कर्बोकाटान बनेगा तो वो भी stable नहीं होगा, for SN2 के लिए, यहाँ पे हम transition state में कोई planarity नहीं होगा, क्योंकि यह out of plane है, यह दोनों भी out of plane है, एक plane नहीं है, steric hindrance है, और no free rotation, that is hindered rotation in the cyclic compound, so cyclic compound में ना तो planarity है, और वहाँ पे steric hindrance बहुत ज़्यादा है, और ना यह free rotation है, वहाँ पे कोई भी free rotation नहीं होगा, तो वहाँ पे SN2 reaction तो नहीं जाएगी, ठीक, no planarity of carbocatine, hence does not show the SN1 mechanism, planarity carbocatine बनेगा, तो उसमें भी planarity नहीं है, इसलिए वहाँ पे SN1 mechanism भी follow नहीं होगी, so bridgehead carbon does not go under the nucleophilic substitution reaction, if carbon is tertiary and rigid cage-like structure of compound, that is no inversion, वहाँ पे inversion भी नहीं होगा, rigid cage-like structure होता है, वहाँ पे कोई भी inversion भी नहीं होगा, तो basically bridgehead carbon पे अगर लगा हुआ है, तो वहाँ पे कोई भी nucleophilic substitution reaction तो नहीं होगी, ठीक है, तो यह हमारा SN2 होगया, उसको stabilize करने के लिए, SN2 mechanism या SN1 mechanism के लिए, एक major factor होता है, for example, neighboring group participation, neighbor group उस reaction में कैसे participate करता है, और वो participate करने के साथ-साथ, उस reaction पे क्या effect डालता है, वो भी देखना है, क्या होता है, एक living group लगा हुआ, जिस carbon से, उस carbon से alpha position पे, कोई ऐसा group लगा हो, जिसके पास loan pair हो, negative charge हो, तो वो neighboring group की तरह, उस reaction में participate कर सकता है, for example, यहाँ पे loan pair है, इस Z के पास, यह loan pair अटेक करता है, इस carbon पे, और यहाँ से living group को depart कर देता है, सो first step is the slow intramolecular SN2 inversion, हो जाता है, living group बाहर हो गया, और फिर यहाँ पे हमें एक cyclic compound मिलता है, intermediate के तरह पे, cyclic मिलता है, तो neighboring group participation में, एक characteristic होता है, को वहाँ पे cyclic intermediate बनता है, ठीक है, अब यहाँ पे intermolecular SN2 होगा, nucleophile अटेक करेगा, इस carbon पे, और Z अपना lone pair लेके, बाहर निकल जाएगा, मतलब बाहर क्या मतलब कि, उस ring से बाहर हो जाएगा, तो एक अलग group के तौर पे, उस alpha carbon पे लगा रहेगा, तो intramolecular SN2 होता है, यहाँ पे fast होता है, inversion होता है, तो दो inversion होने के बाद, हमको result जो मिलता है, वो retention का मिल जाता है, तो overall हमको जो product मिलता है, वो यह होता है, net result of retention of configuration, ठीक है, in the first step of this reaction, is the neighboring group act as a nucleophile, pushing out the leaving group, leaving group निकालने के लिए, neighbor group हमारा as a nucleophile act टाता है, in the second step, the external nucleophile pushes out the neighboring group, a common feature of all neighboring group mechanism, is the formation of the cyclic intermediate, वहाँ पर ये common feature होता है, को वहाँ पर cyclic intermediate का formation होता है, जो कि ये step है, तो ये neighboring group participation की बात हो गई, ठीक है, इसके कुछ और points हैं, देख लेता है, in neighboring group participation, a rate of reaction is thousand time increases, compared to the single intermolecular nucleophilic substitution reaction, जब neighboring group का participation होता है, जब neighboring group का participation होता है, तो वहाँ पर reaction जो होती है, thousand time increase हो जाती है, as compared to the single intermolecular nucleophilic substitution reaction, so this rate enhancement by the neighboring group participation is called the enchimeric assistance, क्या बोलते हैं इसको, enchimeric assistance, and such reaction are called as the enchimerically assisted reaction, क्या बोलते हैं, such reaction is known as the enchimerically assisted reaction, for example, rate is equal to k into substate, क्या हो गया, k into substate, this is also the first order reaction, okay, so in this reaction, stereochemistry of the compound is retained, double inversion होने की वज़ा से, overall जो होता है, वो retention हो जाता है, so this reaction consists, so this reaction consists of two SN2 path, दो SN2 path होता है, with inversion of configuration, that is product is retention, दो SN2 reaction होता है, दो बार inversion होगा, overall जो होता हमारा retention of configuration हो जाता है, for example, एक R हमने लिया यहाँ पे, तो यहाँ पे एक bromine हमारा as a living group है, और hydroxyl यहाँ पे इसका lone pair, यहाँ पे as a neighboring group participation होगा, तो हम alcohol से treat करेंगा, तो यह H बाहर निकल जाएगा, बाहर निकलते यहाँ पे O minus होगा, carboxylate ion, इसका negative charge attack करेगा, इस carbon पे और यहाँ से bromine हो जाएगा बाहर, तो पहला intramolecular SN2 reaction होगा, inversion होगा यहाँ यह हमारा होगा S, ठीक, यह कैसा हुआ, S और एक cyclic compound यह बनता है, अब जो हमारा external nucleophile है, यह attack करता है, इस carbon पे oxygen अपना lone pair लेके बाहर निकल जाएगा, negative charge carboxylate ion यहाँ पे, और यहाँ पे hydroxyl group, in place of bromine, there is a hydroxyl group, और overall जो configuration है, यह R था, यह S हुआ और यह R हो गया, तो यह हमारा होता double inversion या फिर retention of configuration, ठीक है, आई वाद समझ में, अब देखते हैं, difference between the SN1 and SN2 reaction mechanism के बीच, तो the difference है, वो क्या-क्या है, पहला point SN1 में, it takes place in the polar protect medium, जबकि SN2 में, it takes place in the polar aprotect medium, और non-polar reaction medium में, ठीक, दूसरा point, in SN1, rearrangement can be takes place, बत इन SN2, rearrangement cannot be takes place, ठीक है, third point, product of SN1 mechanism is resmic mixture, वही पहला है, अगर SN2 mechanism में, product is inversion product, SN1 में क्या हुआ, resmic mixture, SN2 में, inversion product, there is a difference, so next point is, reaction goes through the carbocation, intermediate in SN1 mechanism, whereas, reaction goes through the transition state, in the SN2 mechanism, ठीक है, next point is, this is the first order reaction, that is SN1, and this is the second order reaction, in SN2 mechanism, तो यहाँ पहे कुछ दिफेंसे हैं, और भी दिफेंसे हैं, अगर देखते हैं, next is the, activation energy of SN1 reaction, is depends upon the stability, of the carbocation intermediate, SN1 में, जो activation energy होती है, वो, carbocation की stability, पे depend करता है, जबकि, activation energy for SN2 reaction, depends upon the, stability of the transition state, और transition state की stability, हम discuss कर चुके हैं, जबकि, SN2 mechanism, takes place in, one elementary step, ठीक है, यहाँ पहे हमारा, SN2 concerted mechanism होता है, याद करने वाले बात है, इजा में बहुत पूछता है, concerted mechanism किसमें होता है, तो, एक answer होगा, SN2 mechanism में, ठीक, SN1 required, only the weak nucleophile, whereas SN2 required the strong nucleophile for the reaction, so these are the differences between the SN1 and SN2 reaction mechanism, nucleophilic substitution reaction में, जोकि, अलिफेटिक में, SN1, SN2 के लिए, आज के लिए इतना ही है, आगे हम लोग और भी आगे देखेंगे, SN1-, SN2-, SNI, तो यह सारे चीज़ें भी देखनी है, ठीक है, तो, अभी यह हमारा पहला वीडियो था, अब कोई वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्स्ट्राइब करें, और बेल आइकन को जरूर हिट करें, ताकि हर वीडियो को नटफिकेशन आप तक पहुँच सकें, और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें इसको, ठीक है, तब तक के लिए थाइंक्यू मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट रियक्शन के साथ, ताकि करें दोस्तों में,